लगता है कि तेजी ही होनी चाहिए अगर हम पिछले चार दिन का चार देखते हैं तो वो higher top higher bottom है और कल का जो correction हुआ गिराउट हुई वो उसको correction मानके चलना चाहिए अभी भी lower bottom नहीं हुआ है तो trend intact है और मुझे लगता है कि 8100 बहुत एम support है उसके नीचे नहीं जाना चाहिए तो 8100 के करीब जित्ता मिलता है उत्ता बाय करना चाहिए 8-0, 8-0 का stop loss लगाना चाहिए और 8200 के targets हम expect कर सकते है 8200 जैसे अनिल जिनी भी कहा derivative data के सबसे बहुत important है मेरा भी मानना है कि 8200 के cross करना बहुत मुश्किल है और अगर करता है तो बहुत अच्छी shot covering आपको देखने को मिल जानी चाहिए